एक वीडियो था जिसमें आपने कई बाते की काफी वाइरल हो और काफी फैन्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं काफी फैन्स आपको ट्रोल भी कर रहे हैं तो मुझे क्यों ट्रोल कर रहे हैं जो फैन्स सपोर्ट कर रहे हैं उसके रिए क्या कहना चाहूगे तो ने I love my fans जो मुझे ट्रोल भी कर रहे I love my fans जो मुझे support भी कर रहे मैं emotional हूँ लड़की बहुत जादे emotional हूँ और मैं रोती भी हूँ मैं हसती भी हूँ मैं अपने अपको संभा लिया है और आज ही मैंने super dance किया है और मैं dance करके भी मैंने आज मैं dance भी कर रही हूँ और अभी मैं अपने sense में भी नहीं हूँ और अभी मेरा मैं big boss से बाहर निकली हूँ तो मेरा दिमाग थोड़ा काम भी नहीं कर रहा है और मुझे बहुत लंबा वेकिशन चाहिए I need मुझे कही जाना है कहां जाना है मुझे नहीं मालूम है बड मुझे जाना है I love everyone How difficult it is to overcome a heartbreak? Very difficult I'm eating rabdi, jellybee, kheer, chocolate, cake I'm eating so much I'm eating I'm totally diet When I'm depressed Why am I eating so much of sweets? क्यों मुझे शान्ती मलती है sweets का के? मुझे नहीं पता But आज मैंने सुरी नमशकार मारे है 1.500 कल मैंने और आसुब मैंने इतना मिठाय खाया है डिप्रेशन से बाहर निकल के और मैंने इतना 1.500 सुरी नमशकार और 400 लंजीज मारे हैं खा भी रही हूँ, निकाल भी रही हूँ Sorry सल्मान जी मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि मैं स्लीम हो जाओं लेकि मैं बेडिप्रेशन में हूँ मैं बहुत जल्दी स्लीम हो जाओंगी सल्मान जी और आपके सौंग के लिए मैं रेडि हो जाओंगी मुझे थोड़ा सा वक दी चुए फिर हम लोग बहुत अच्छा गाना करेंगी सल्मान जी मैंने आपके लिए ड्रीम देखा ता मैंने कल कि मैं एकदम साइज जीरो हो गई हूँ और हम लोग साथ में गाना कर रहे हैं निराकी जी रिटेश तो चलके लेकिन उनकी आदों में उनकी कुछ यसी यादे आती जो आप कर सकते हैं कुछ अच्छी बात या बुरी बात है मैंने रिटेश की मेरी कोई यादे उतनी है नी क्योंकि रिटेश जब कैनेडा बेल्जिम से आये थे तो हम लोग तुरंद बिग बॉस में गए और बिग बॉस से आने के बाद फिनाले रहे वान और टू विक्स हम साथ में रहे हैं सर्फ उतना ज्यादा रहे ने ना मैं अपने हनीमून पे गई हूँ है मेरा हनीमून काश में हनीमून पे जाती मैं मौनी रॉय की तरह बर्फ में स्नो में मौनी रॉय उनके कपल की तरह और अंकीता लोखंडे की तरह मैं हनीमून पे जाती और मैं स्नो में एक दूसरे के उपर हम गोले भी बना बना के डालते लेकिन मुझे तो मौका ही नहीं मिला हनीमून में जाने का आइस में गोले बना बना के एक दूसरे में फेकने का और वो गाना जो था करवटे बदलते रहे सारी रात हम आपकी कसम I'm not mad मैं पागल नहीं हो गई हूँ I'm fine बढ़ हाँ मुझे सबके तरह आनीमून मनाने का मौका नहीं मिला है बट एक दिन तो जाएंगी कबर में जाने से पहले आनीमून God मुझे तब उससे पहले लेना मत प्लीज हाँ मुझे उससे पहले बुलाना मत प्लीज God मुझे हानीमून जाना है मुझे सनो के गोले बना बना के जैसे विराद कॉली और उनकी वाइव गये थे सनो में सब लोग जिनकी शादी हो जाती न वो ठंडी जगे क्यों जाते हैं मुझे नहीं पता सनो में जाते हैं एक दूसरे पर गोले बना बना के फैंकते हैं मुझे भी जाना है मुझे हनीमून करना है कि ताके मैं ठेह सारे आइस के गुले बना बना के न आपने पती पे पेकूँ ओके एराकी जी आप लिक बोस के अंदर जब रिटेश निकल चुके थे तो आप बोले कि मुझे भी डर है कि विलिटेश मुझे छोड़के चल जाले हुआ है मुझे जो डर हो गया सच्छ तो अज मुझे पता चला के रिटेश मीडिया के सामने और रियाल रिशो में क्यों नहीं आना चाहते थे क्यों पर्याल करके और विलिटेश यह डर क्यों आक्रमों मैं बैए पौह की सबाण है पना क्योंस अब क्यों नहीं किसी पढ़े पड़े मेरेड़ी एकसपायर हो गय गय, लेगर मेरे डेड़ी की इछ थाती कि मैं बड़े पुलीसवाले करूब ज़का जब मेरे इछाचती कर ऊपुलीकि करो मैpower मैड जाओंगे आई पील में मैं क्रिकेट मैच मैं भी अपने हजबन को चौके चुके लगाते हुए देखूंगी बैठके और मैं मत दूंगी पर आफ ताल बोलेते कि जो फिल्म सिटी में आपके आपके स्किया ते रिटेस को तो वो चिले के वो बहुत ज्यादा दुखी थे तो इसके बारें किया बोलेंग किस किया था I'm everything I'm blaming for my marriage forcefully marriage I'm blaming myself I'm taking मैं अपने पर सारा इल्जाम लेती हूँ कि मैंने forcefully शादी करी थी मैंने forcefully उनको बुला कि यहाँ पर शादी करी थी उनका कोई कसूर नहीं है और मैंने forcefully उनके साथ किस किया था भाह साब मैं इतने तो इल्जाम अपने पर ले रही हू यार कौन सी लड़की होगी जो अपने पेतना इल्जाम लेगी बताओ आज बॉलिवोड लेजेंड सिंगर बपी लेरी जी हमारे बीच नहीं रहे है उन्होंने काफी थाउजन से भी अच्छे गाने दी आप क्या कुछ कहना चाहोगी इसकी बपी जी बपी दा मिस्स कर रहे हम आपको बपी दा मैंने आपके साथ कितने सारे आवार्ड नाइट की है बपी दा बपी दा कितने अच्छे लगते इतना सरा गोल्ड पैन के बपी दा के तरह वो जो उनका लूक इस दुनिया में कोई नहीं कर सकता कोई कितना भी गोल्ड पैन है लेकिन बप्विदा ने जो गाने दिये है उलाला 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 तु है मेरी फैंटिसी चुनाना चुनाना अब मैं जवाँ हो गई फिर आइम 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 डिस्को डांसर मुनिमद नाम हुई डारलिंग तेरे लिए शीला शीला की जवानी इतने बहुत सारे गाने दिये और कौन सा यादा रहा है तेरा प्यार बहुत सारे गाने दिये बपिदा ने बपिदा आपको नीचर इतना अच्छा था आप रहसोगुला की तरह थे इतने स्वीट लेकिन आप 69 उमर में इतनी कम उमर में आप चले गए आपको तो सौ साल जीना था अब बालीवुड क्या करेगा आपके बगैर आप इतने अतने अच्छा गाने देते थे आप आपके पोते के साथ आपके पोते के साथ आपके पोते के साथ आप आपके पोते के साथ आपके पोते के साथ आपके पोते ने इतना अच्छा डांस किया था वी मिस्स यू आई होप के आपको स्वर्ग में बहुत अच्छा वेलकम हो हो गया तो आपका वेलकम हो गया स्वरग में. पटाकी जी अप गया ने उनके पिवनान में? मैं बट सएड हूँ. मैं अबे अपने सेंस में नहीं हूँ. और मैं मेरे पास वाइट सलवार कमीज नहीं थे. तो आप क्या मेडिया के माधियम से उनके फैमिल को क्या कुछ करना? तो इसलिए मेडिया के माधियम से मैं दुक जता रही हूँ. और नहीं सब बहुत बहुत दन्यवाद राकि जी आपका. राकि जी इदर राचेजे सफ़ेड़़नी थोड़ा पोटोबर। आप लोग आ रहे हूं वहां की मेडिया कबर करेगी च्यूं वहां की मिडिया तो किनी खास नहीं यह जतने मुंबाई की मिडिया बैस्ट है वो तु देखा बोपाल अभी गया तो मैं तो मुंबाई की मिडिया कोई जानती हूं पॉलटें वहको बन् होई है मैं मैं तो अभी जारी हूं उक हम बहें भी सब्सक्राइन की मिलेंनारों सब्सक्राइब की मैं जाओ निकिया छाणे के जाने किये बेरें सूर्ड़ मिलें देखाने करने रहां इंतर्वर्त जातने द्क्राइश. एक महनंदे के लिए लग कोश्म और शॉदी के लिया कोश्म हुए लिग अव्छान ही टो एक तो एक इनके लिए अफ्साना की शादी है है और भी कोई मैं नौ साड़े नौ बजे पहुंच जाओंगे तो कुछ कपल डांस है कि सोलो डांस है मतला जेसे फ्रेंड के साथ यह मेरा तो दारावी डांस रहेगा अपना गनपती डांस करूँ गनपती डांस मुझे पसंदे अपना बिंदा से फ्रीक आउट डांस पसंदे मुझे फ्रीक आउट दारावी और गनपती डांस बट पसंदे थैंक यह बाए राकी जी पसिदर देंगे